और अब अशांति दूतों की दूषित सोच का विश्लेषण सुनिए। delhi में अमन चैन के माहौल से बेचैन हो गए हैं कुछ नेता। ओवैसी ने कहा आज विरोध करो नहीं तो कल तुम्हारा जनाजा निकलेगा, लेकिन अर्थी तो उठ गई अंकित की भी और कांस्टेबल रतन लाल की भी, और जनाजे भी कई उठ गए, लेकिन अभी भी ओवैसी साहब शांत नहीं है। ओवैसी की पार्टी के एम एल ए ने कहा हमें देश का माहौल बिगाड़ना आता है, लगता है उसमें पी एच डी हासिल कर रखी है इन्होंने। आ, मैं बढ़ता हूं आगे। भड़काऊ बयानों से ही हिंसा हुई, शाहीन बाग जैसे मंच खड़े हो गए। आ, delhi हिंसा के नाम पर आ, संसद में विपक्ष ने मर्यादा तोड़ी जैसा धक्का मुक्की की खबर आई सामने। क्या कुछ नेता देश को अशांत करने के लिए सियासी फायदा देख रहे हैं? मैं सीधा रुख करता हूं अपने मेहमानों का। मेरे साथ इस चर्चा में आज एक बड़ा पैनल है। मेरे साथ डॉक्टर संबित पात्रा है जो कि बीजेपी रूलिंग पार्टी के आ, मेंबर प्रवक्ता हैं और वरिष्ठ नेता हैं। मेरे साथ इस चर्चा में ओवैसी साहब की पार्टी के नेता हैं, प्रवक्ता ए I am am के asim waqar साहब, दीपक वाजपेयी हैं आम आदमी पार्टी के वरिष्ठ नेता और प्रवक्ता। मेरे साथ पूर्व असिस्टेंट कमिश्नर ऑफ पुलिस हैं वेद भूषण, उनका अभिनंदन है, delhi police में कार्यरत रह, रह चुके हैं। आप तमाम लोगों का स्वागत है। मैं सबसे पहले asim waqar साहब आप ही से शुरू करता हूं। आपके सर्वोच्च नेता Asaduddin Owaisi साहब कह रहे हैं कि मुस्लिम इलाकों को खंडर बना दिया गया है, एन आर सी और एन पी आर टाडा कानून से भी ज्यादा खतरनाक है, अगर अब नहीं खड़े होंगे तो जनाजे और निकलेंगे। क्या कहने की आवश्यकता थी? delhi की आग अभी ठंडी नहीं हुई है, मंशा क्या थी इसके पीछे?
नहीं तो जो सच्चाई दिख रही है टेलीविजन पे आप लोग दिखा रहे हैं, जो आप दिखा रहे हैं वही तो उन्हीं ने बोला है। आप चैनल पे दिखा रहे हैं जले हुए मकान, खंडर बने हुए इलाके, बिल्कुल जले फूकी दुकानें, लुटी हुई घर, जली हुई गाड़ियां, तो यही तो ओवैसी साहब अपने जबान से कह रहे हैं।
खाली मुस्लिम इलाके, खाली मुस्लिम इलाके खंडर हो गए हैं, चांदबाग शिवपुरी खंडर नहीं हुए?
नहीं नहीं सर, अभी आपने एक बात कही कि उमर खालिद ने जो बयान दिया कि ये जब ट्रंप आए तो ये करिए और सड़क पर उतरिए।
नहीं, मैंने तो आपसे सवाल पूछा ओवैसी साहब पर, उमर खालिद की बारी आएगी तो वो मैं सवाल पूछ लूंगा, हो सकता है उमर खालिद भी इस बहस में बीच में जुड़े, उनको हम जोड़ने का प्रयास करेंगे, लेकिन मेरा सवाल आपसे ओवैसी साहब को लेकर है।
सर बात सर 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 सुन तो लीजिए, अरे सुनिए सर, सुनिए सर सुनिए जरा सा, इसका कपिल मिश्रा का काल कपिल मिश्रा का कॉल रिकॉर्ड निकालिए।
जी सर, मैं तो बिल्कुल सुन रहा हूं आपको, सिर्फ मुस्लिम इलाके खंडर हुए, मैं सिर्फ इतना पूछ रहा हूं आपसे।
नहीं, कपिल मिश्रा का कॉल रिकॉर्ड निकालिए, कहीं आपस में कनेक्शन तो नहीं है। भाई उमर खालिद ने बयान दिया, कपिल मिश्रा सड़क पर उतर आए, कहीं ऐसा तो नहीं कोई कनेक्शन है, कोई बातचीत हो रही हो आपस में, ये भी जरा चेक करिए।
मैं कपिल मिश्रा का सवाल मैं संबित पात्रा से पूछ लूंगा, मैं अभी आपसे ओवैसी साहब का सवाल पूछ रहा हूं।
और जो सच्चाई है उसको बोला गया है,
अभी अभी मैं आपसे ओवैसी साहब का सवाल पूछ रहा हूं क्योंकि आप ओवैसी साहब की पार्टी के नुमाइंदे हैं।
तो ओवैसी साहब ने कुछ गलत नहीं कहा।
अगर आप कह रहे हैं कि उन पर आप नहीं जवाब देना चाहते तो बात अलग है, फिर आप उनका नहीं बचाव कर पा रहे आज।
नहीं, अरे किसने आपसे कह दिया? आप <laughs> क्या कमाल के आदमी है साहब, आप बड़ा मजेदार हैं आप।
हंसने की बात नहीं है सर, अभी तो आप लोग आप बड़े सीरियस थे, खंडर की बात कर रहे थे, अभी आप मुस्कुरा भी रहे हैं।
मुझे हंसी भी आ जाती कभी कभी आप पर।
मुझे तो हंसी नहीं आ रही सर, खंडर के नाम पर और जनाजों के नाम पर मेरे मुंह पर तो हंसी नहीं आती सर।
नहीं बिल्कुल नहीं, नहीं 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 आप आप फिर मैंने आपसे कह दिया, अगर आप मुझे थोड़ा सा पिन मारेंगे तो फिर गलत हो जाएगा, फिर आप कहेंगे आसिम भाई आप मुझे आप कहने लगते हैं।
नहीं, क्या गलत हो जाएगा सर?
फिर अगर आप डिबेट करा रहे हैं तो डिबेट की मर्यादा में रहिए, डिबेट की मर्यादा में रहिए, पर्सनल मत होइए।
मैं मैं तो डिबेट की मर्यादा में ही रह रहा हूं, मैं तो बिल्कुल पर्सनल नहीं हो रहा।
अगर हम पर्सनल हो जाएंगे तो फिर गजब हो जाएगा आपके लिए।
आप ही ने, आप ही के नेता ने खंडर और जनाजे की बात करी, मैं तो उसी पे सवाल पूछ रहा हूं।
मैं पर्सनल हो जाऊंगा तो नहीं, गजब हो जाएगा आपके लिए। नहीं सर, बिल्कुल सही कही है, बिल्कुल सही कही है, बिल्कुल सही कही है।
आप कह रहे हैं कि आपके लिए अच्छा नहीं होगा, इससे बुरा इससे इससे बुरा क्या होगा कि इस दिल्ली में दिल्ली में दंगा हो गया, इससे बुरा क्या होगा?
और अमीश देवगन, अमीश देवगन साहब, आपकी आपकी गंदी पत्रकारिता की वजह से दिन देखना पड़ा है।
मेरे लिए इससे बुरा कुछ नहीं हो सकता। ठीक है सर, अब आप कुछ भी बोले
आपकी गंदगी, आप जैसे की गंदी पत्रकारिता की वजह से दिन देखना पड़ा है। आप जैसों ने जो गंदी पत्रकारिता की है उसकी वजह से दिन देखना पड़ा है। देश जलाने वाला काम किया आप लोगों ने।
और कुछ।
आपको पत्रकारिता की मर्यादा पहचानना चाहिए।
सर मुझे पत्रकारिता की मर्यादा पता है, मुझे पत्रकारिता की मर्यादा पता है, आपको शायद अपनी मर्यादा नहीं पता, आपको शायद अपनी मर्यादा नहीं पता।
ऐसे पत्रकारिता नहीं होती कि आप पूरे पूरे इलाकों में आप दंगा भड़कवाए दे रहे हैं, आप आग लगाए दे रहे हैं।
मुझे पत्रकारिता की मर्यादा भी पता है और मुझे सलीका भी पता है।
मुझे पता है मर्यादा अपनी। मैंने आपसे कहा है पर्सनल मत।
अगर अगर